और अब एक बार फिर आपको G20 भारत मंडपम लिये चलते हैं। एक महत्वपुन समय है। ये वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है। और इसलिए हमें human centric approach के साथ अपने हर दाइत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है। Friends, COVID-19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है। युद्ध ने इस trust deficit को और गहरा किया है। जब हम COVID को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं। आज G20 के President के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस Global Trust Devisit को एक विश्वास एक भरोसे में बदलें। जो हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय हैं। और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता है। बैस्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो। नौर्थ और साउथ का डिवाइड हो। इस्ट और वेस्ट की दुरी हो। फूड, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो। टेर्रिजम और साइबर सिकुरिटी हो। हेल्थ, एनरजी और वोटर सिकुरिटी हो। वर्तमान के साथ ही आने वाली पीडियों के लिए हमें इन चुनवतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा। फ्रेंक्स, भारत की G20 प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है। भारत में ये पीपर्स G20 बन गया। करणों भारतिये इस से जुड़े। देश के 60 से ज़्यादा शहरों में 200 से ज़्यादा अधिक बैठके हुई। सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को G20 की स्थाई सदस्यता दी जाए। मेरा विश्वाद है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है। आप सब की सहमती से आगे की कारवाई शुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थाई सदस्यता के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ। अपना स्थानियनक्तव स्थान्यनु यूनिय। इस फ्र्थिद्यक्ष के आटार रहे तो हम आखिवादे यूनिय। सब्सक्राव प्रशहराब और यूनिय। इसके साथ ही मैं मीडिया के साथियों से भी विनम्रा आग्र करूँगा कि वे अब हमें समय दें और इस सभाग्रू से बाहर जाने का कश्ठ करें तो प्रधान मंत्री को आपने सुना इस्थाई सदसिता का उन्होंने जिक्र किया फिर भारत के संकल्प को दोहराया थीम को दोहराया सूत्र को दोहराया जी ट्वेंटी की आपचारिक एक शुरुवाद भी आप इसे इस समिट की एक आपचारिक शुरुवाद आप इसे कह सकते हैं और इसी के साथ इस बुलेटन में इतना ही खबरों का सलसला जारी है जी आपचारिक